Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with Historical and Sociological Foundation of Education और इसके अंदर हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं। लास्ट वीडियोस में हमने Agencies of Indian education के अंदर कई चीज़ों को पढ़ा, जैसा कि हमने उसके अंदर एनसीईआरटी को पढ़ा, सीबीएसई बोर्ड को पढ़ा, एनसीटीई, एन डबल ए सी को पढ़ा। तो इस तरीके के कुछ आ, हमने एजेंसीज को पढ़ लिया है और उसके सारे पॉइंट्स को डिस्कस किया है कि किस तरीके से वो स्थापित हुए, किस तरीके से उसकी स्थापना हुई, इस्टेब्लिशमेंट हुआ और उसके बाद क्या-क्या उनके कार्य थे हमारी इंडियन education को लेकर। अब इसके बाद हम पढ़ने वाले हैं Agencies of Indian education के अंदर RCI यानी कि rehabilitation council of India act 1992। तो इसके अंदर हम पढ़ेंगे RCI के बारे में। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि बेसिकली जो RCI rehabilitation council of India act 1992 है वो क्या है। तो सबसे पहले हम इसका इंट्रोडक्शन देखेंगे। तो इंट्रोडक्शन के अंदर है अपने प्रारंभिक रूप में भारतीय पुनर्वास परिषद की स्थापना, यानी कि जो rehabilitation council of India है इसको हम बोलेंगे भारतीय पुनर्वास परिषद। तो इसकी स्थापना भारतीय केंद्रीय सरकार मतलब हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा सन 1986 में मतलब 1986 में असमर्थी व्यक्तियों के लिए समर्थन साधनों के मान, मानकीकरण तथा पुनर्वास कर्मचारियों के प्रशिक्षण कार्यक्रमों की देखभाल हेतु की गई। मतलब जो असमर्थी व्यक्ति थे, मतलब जो डिसेबल पर्सन थे, जिनको किसी चीज किसी कार्य को करने में कोई बाधा आती है, बाधित व्यक्ति होते हैं, तो उनके लिए इसकी स्थापना की गई। उसके बाद है इसके अंदर सन उन्नीस सौ बानवे यानी कि 1992 में सरकार ने भारतीय पुनर्वास एक्ट को पारित करके इस पुनर्वास परिषद को एक वैधानिक संस्था के रूप में स्वीकार किया। मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उसने इस संस्था को स्वीकार किया। इस परिषद ने 22 जून उन्नीस सौ तिरानवे यानी कि 22 जून 1993 से अपने दायित्वों संबंधित कार्य करना प्रारंभ किया। जो इसके दायित्व थे इस परिषद के वो 1993 से स्टार्ट हो चुके थे और वो इस पर कार्य करने लगे थे। तो इनके जो फंक्शंस थे टोटल वो स्टार्ट हो चुके थे उस समय पर। भारतीय पुनर्वास परिषद जो था यानी कि rehabilitation council of India राष्ट्रीय अपंग संस्था यानी कि एन आई एच के सहयोग से कार्य करती है। मतलब जो विकलांग लोगों के लिए कार्य करते हैं, जो संस्था है अपंग संस्थान, उनके साथ जो उनके सहयोग से कार्य करते हैं, मतलब उनके सहयोग के साथ ही वो अपने कार्य को आगे बढ़ाते हैं।
नेक्स्ट हम देखेंगे इसके उद्देश्य क्या है, मतलब ये किस पर्पस से काम करता है, क्या इसका पर्पस है। तो सबसे पहला हम देखेंगे इसके अंदर असमर्थी व्यक्तियों, मतलब जो डिसेबल व्यक्ति होते हैं, जो डिसेबल पर्सन होते हैं, जिनको किसी कार्य को करने में बाधा आती है शारीरिक रूप से, असमर्थी शारीरिक या फिर मानसिक दोनों रूपों से, असमर्थी व्यक्तियों के पुनर्वास संबंधी नीतियों तथा कार्यक्रमों का नियमन करना। सेकंड है हमारा इसके अंदर अपंग व्यक्तियों से जुड़े विभिन्न कार्यों के व्यवसायिकों के लिए विभिन्न संस्थानों यानी कि जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं एवं अध्ययन कोर्सों, जो भी ऐसे अध्ययन कोर्स होते हैं उसको मान्यता प्रदान करना अथवा मान्यता रद्द करना। थर्ड है हमारा इसके अंदर पुनर्वास के क्षेत्र में विदेशी डिग्री, डिप्लोमा या सर्टिफिकेट को मान्यता देना। फोर्थ है हमारा इसके अंदर पुनर्वास अनवरत शिक्षा को प्रोत्साहित करना। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर विशिष्ट शिक्षा तथा पुनर्वास क्षेत्रों में अनुसंधान को बढ़ावा देना। तो ये पांच इसके कुछ पर्पसेस थे, कुछ उद्देश्य थे। आगे हम देखेंगे पुनर्वास परिषद के कार्य यानी कि फंक्शंस ऑफ rehabilitation काउंसिल। तो ये किस तरीके से कार्य करती है, इसके क्या क्या फंक्शंस होते हैं, इसको देखेंगे। तो पहला है हमारा इसके अंदर पुनर्वास परिषद विशिष्ट आवश्यकताओं के व्यक्ति, जो विशिष्ट आवश्यकताओं के व्यक्ति होते हैं, जिन्हें कोई ऐसी नीड होती है विशिष्ट रूप से, ऐसे व्यक्तियों के लिए लिया प्रशिक्षण, मतलब ऐसे व्यक्तियों के लिए आ, क्या करते हैं, ट्रेनिंग केंद्रों, जो ट्रेनिंग सेंटर्स होते हैं, प्रशिक्षण केंद्रों को मान्यता देना, मतलब इनको ये मान्यता देते हैं, मान्यता रद्द करने का कार्य करती हैं। आगे है इसके अंदर सेकंड हमारा परिषद शारीरिक उपचार व्यवसायिकों, व्यवसायिक सलाह सलाहकार मतलब जो एडवाइजर होते हैं, व्यवसायिक जो व्यवसाय से रिलेटेड जो सलाह देते हैं, कृत्रिम अंग निर्माण, दैहिक अपंगता तथा वाणी चिकित्सक आदि के कोर्सों तथा प्रशिक्षण कार्यक्रमों मतलब ट्रेनिंग जो प्रोग्राम्स होते हैं, ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को मान्यता दृष्टि प्रदान करती है। थर्ड है हमारा इसके अंदर यह श्रवण वाणी तथा मतलब सुनना, श्रवण मतलब सुनना, वाणी मतलब बोलना तथा दृष्टि बाधित मतलब जो देख नहीं सकते, तो जो सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते और देख नहीं सकते, उनके लिए अनुदेशन परामर्शदाता मतलब ऐसे काउंसलर जो परामर्शदाता है उनको काउंसलर्स कहते हैं। व्यवसायिक अनुदेशन संस्थानन अधिकारी तथा मानसिक उपचार विशेषज्ञों के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम उपलब्ध कराती है या करती है। फोर्थ हम देखेंगे इसके अंदर परिषद मानसिक रूप से असमर्थी व्यक्तियों के पुनर्वास के लिए व्यवसायिक व्यक्तियों, पुनर्वास कर्मचारियों, कार्यकर्ताओं के प्रशिक्षण कोर्सों का नियमन तथा प्रबंधन करती है। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर विभिन्न संस्थाएं या संस्थान राष्ट्रीय राज्य स्तर पर अपंग या असमर्थी व्यक्तियों के पुनर्वास यानी कि उनके rehabilitation के लिए कार्य करती है। ऐसी 200 से ज़्यादा मतलब 200 से अधिक संस्थाएं पुनर्वास मतलब जो ऐसी संस्थाएं हैं, rehabilitation काउंसिल्स हैं, इससे संबंधित सर्टिफिकेट स्तर से लेकर मास्टर डिग्री स्तर के शैक्षिक अध्ययन कोर्सों को चला रहा है। मतलब ऐसे बहुत सी मास्टर डिग्री होती हैं, सर्टिफिकेट कोर्सेज होते हैं जो ऐसे जो ऐसी संस्थाएं हैं, पुनर्वास संस्थाएं जो इन्हें चला रही हैं। सिक्स है हमारा इसके अंदर परिषद पुनर्वास के उद्देश्य से पुनर्वास से मतलब rehabilitation से संबंधित प्रबंधकों यानी कि जो इसको मैनेज करते हैं, मैनेजमेंट को देखते हैं, व्यवसायिकों तथा सामाजिक कार्यकर्ताओं जो सोशल वर्कर्स होते हैं, सोशल वर्कर्स के लिए कोर्सों अथवा समय समय पर वर्कशॉप्स, मतलब ऐसी वर्कशॉप्स भी ऑर्गेनाइज की जाती हैं, वर्कशॉपों के आयोजन का प्रावधान करती हैं ताकि जो ऐसे अपंग या फिर असमर्थी व्यक्ति होते हैं उनके लिए और ज़्यादा ऐसे कोर्सेज या फिर और ज़्यादा ऐसे तरीके लिए जाएं या फिर उन पर काम किया जाए ताकि उनका जो जीवन है वो और ज़्यादा आसान हो सके और वो एजुकेशन भी ले सकें। तो ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने rehabilitation काउंसिल के बारे में देखा और उसके फंक्शंस को, उसके पर्पसेस को पढ़ा और समझा। आई होप फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much friends for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें। आपके शेयर करने से और सब्सक्राइब करने से मेरा मोटिवेशन बढ़ता है और ज़्यादा मैं मोटिवेट होती हूँ। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि आपको जल्दी से जल्दी अपलोडिंग के बाद आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। Thank you so much friends for watching this video.